हेलो फ्रेंट्स आपका हमारी के अंदर में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपको मटर का बहुत ही अच्छा टेश्टी नास्ता बना करके बताऊंगी तो चलिए फ्रेंट्स रूप करते हैं तो फ्रेंट्स यहां पर हमने लिए है कुछ मटर की दाने हरी मटर के इनको हम पानी डाल करकी बॉइल करनी के लिए रख देते हैं तो चलिए सबसे पहले हम इस मटर को बॉइल कर लेते हैं जब तक हमारी मटर बॉाइल हो रही है, जब तक हम दूसरी तयारी कर लेते हैं, तो यहां पर हमने तीन उबले आलू लिये थे, जिनको हमने मैश कर लिया है, और अब हम एक कुटने में लेंगे थोड़ा सा अदरख, अदरख मेरा पहले से इक कुटने में रखा है, क्योंकि म भी डाल सकते हैं, तो सर्दियों में हरे धनिया के दाने आते हैं, यह वाली धनिया आती है, तो मैं इसका यूज कर रही हूँ, आप इसकी जगह सूखी धनिया का भी यूज कर सकते हैं, तो आपको इसको अपूट करके क्रेश कर लेना है, जो धनिया के दाने हैं, और अदर पुष्बू बहुत ही अच्छी होती है और इससे नास्ते का टेष्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हम इसमें डालेंगे जड़ा सा गरम मशाला, थोड़ी सी हम डालेंगे पिसी हुई लाल मिर्च और हम थोड़े सी डालेंगे इसमें फ़ती से जीरे, घड़े जीरे डालें आपको। और यहां पर हम डालने वाले हैं इसमें करीब आधा चम्मच अमचूर पाउडर ताकि हमारा जो नास्ता बनने वाला है उसमें अच्छे से खटाई आ सके तो हमचूर पाउडर डाल देंगे हम और हम इसमें थोड़ी ची जो कटी धनिया है हरी उसको भी हम एट कर देंगे आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च डाल सकती हैं लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बना रही हूँ तो मैंने रेड चिली पाउडर डाला है तो आप हम द मेरी मतर करने के लिए रखी थी रखी थी बॉयल हो चुकी है और मैंने इसको ठंडे पानी से थोड़ा दो दिया था तकि हलकी ठंडी हो जाए तो आप देख सकते हैं काफी अच्छी मतर हमारी बॉयल हो चुकि है चूकि यहां पर हम मतर करनास्ता बनाने वाले हैं इसलिए आपको मटर थोड़ी ज़्यादा मात्रा में लेनी है आप चाहें तो और ज्यादा ले सकते हैं तो अब हम इसको हात्नों की मदश से अच्छे से मसल लेंगे आप मैशर की मदद से भी इसको मैश कर सकते हैं लेकिन आपको याद रखना है कि आपको एकदम इसको बारीक पीशना नहीं है अगर पीशना होता तो हम मिक्सी में भी इसको पीश सकते थे लेकिन नहीं हमको किवल मैश करना है हमारी जो मटर है मैश हो गई है क्योंकि ये उबली मटर थी इसलिए आसानी से मैश हो गई है तो अब हमने जो आलू का पेस्ट बना करके रखा था इसमें हम मटर भी डाल देंगे और अब हम इसमें नमक मिला देंगे नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिलाईएगा तो आप देख सकते हैं कि हमारा अच्छा इसका पेस्ट बन गिया है जो मटर का पेस्ट बन करके रेडी हो गया है अब आपको क्या करना है कि एक पिलेट मेश्टित में हैं विल्कुल ये इस तरह से आपको सूजी लेनी है ये नौर्मल सूजी है भुनी अनी नहीं है अब आपको इसका थोड़ी इसा पेश्ट लेना है आलू मटर का इस तरह अपको पेश्ट लेना और इसके आपको बॉल्स जैसी बनानी है इस तरह इसे आपको बॉल्स की शेप में इसको लाना है और यह देखी हमारी बिल्कुल बॉल के शेप में आ गई है अब इसको आपको हलका साथ चप्टा कर देना है देखी फ्रेंट्स आप इस तरह से इसको चप्टा कर दे यानि कि पेड़े के आकार में ला दे और इसको आपको सूजी में अच्छे से लपेट देना है तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि हमारे सभी बॉल्स बन गई हैं सभी मैंने सूजी में लपेट ली हैं अब हम एक नौन इस्टिक दवा लेंगे और इसमें हम थोड़ी तेल डालेंगे तेल आपको हलका सा जादा ही लेना है क्योंकि वैसे तो हम चाहते तो कढ़ाई में दीफराई कर लेतें लेकिन हम तवे में ही काफी अच्छी सी इसको शेकेंगे कढ़ाई में चूंकि हमारे इतने सारी पीड़ी खटे ना सिक पाती टाइम लगता तो मैं तवे में जादा सा तेल डाल करके इसको सेक लेती हूं तो हम तेल लगा करके इसमें सारे अपनी बॉ पलटॅ देंगे ऑफिर नीचे वाली हिससे को हम सेखेंगे और और बार बार दो तीन दोंतर तरफ ताफ अच्छे से टिक्की के शिप में सेख लेंगे वे कितने अच्छी मटर अलू की टिक्की आशा मंगए तो इस तरह से तो फ्रेंड्स हमारी मटर की गर्मा-गरम टिक्किया बनकर के रेडी हो गई हैं आप इन्हें चाय की साथ चट्नी तो यह देखने में बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती हैं और खाने में तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती हैं तो मैं आपको तोड़ करके दिखाती तो मुझे comment box में जरूर बताईएगा और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like share करना मत बूलिएगा तीके friends फिर मिलते हैं अपने next video के साथ तब तक के लिए